जो लोग अपनी लाइफ को उदास होकर जीते हैं उनके लिए बीके सिवानी कहती हैं कि आपके चेहरे पर जो मुस्कान है वो भगवान के हस्ताक्षर हैं इसे क्रोध से या रोने से या आसुवों से मिटने ना दे जो लोग छोटी-छोटी बाते सोचते हैं या छोटी-छोटी चीजों पर लड़ते जगडते हैं या छोटा सोचते हैं उनके लिए ड्रोनल्ड ट्रम्प कहते हैं जो अमेरिका के पूर्व राश्ट पती थे वो कहते हैं कि जो भी हो अगर सोचना ही है तो कुछ बड़ा सोच जो लोग दूसरों के बारे में नेगेटिव सोचते हैं और उनके बारे में निंदा करते हैं उनके लिए ड्रेन करनी कहते हैं कि कोई भी मूर्ख आरोचना निंदा या शिकायत कर सकता है तो इनके अकॉर्डिंग दुनिया में ज्यादातर लोग मूर्ख ही हैं जो लोग लाइफ में बड़े डिसीजन लेने से डरते हैं उन्हें लगता है कि अगर ये असफल हो गया तो उनकी लाइफ खराब हो जाएगी उनके लिए एलन मास्त कहते हैं कि नई रडभुमी से डरो मत बनकि उसका सामना करो ये शब्द सामना करने बाले मैंने जोड़ दिये जो लोग लाइफ में फिर से प्रियास करने से डरते हैं अगर वो एक वार दो बार तीन बार असफल हो जाते हैं किसी काम को करते हुए तो दोबारा उनकी हमत नहीं होती कि वो आगे कोई काम करे तो उनके लिए जेफ बेजोस कहते हैं मैं जानता था कि अगर मैं असफल हो गया तो मुझे अपसोस नहीं होगा लेकिन एक चीज है जिसका मुझे अपसोस हो सकता है और वो है प्रियास ना करना जो लोग अपसरों का इंतजार करते हैं कि कब सही वक्त आएगा और हम दिसीजन लेंगे तो उनके लिए बुरूस्टली जो जाने वाने फाइटर थे उनकों कहते हैं कि हालात भाड में जाए मैं अपसरों का निर्वाड खुद करता हूँ एक बात तो है जो इंसान उम्र भर मुहुरत का इंतजार करता है कि कब सही मुहुरत आएगा और वो डिसीजन लेगा कितनी बिचितर बात है कि हर इंसान बिना मुहुरत के पैदा होता है और बिना मुहुरत के ही चला जाता है